हरे कृष्णा। गीता के अनमोल वचन कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। इस कार्यक्रम में श्रीमान शुद्ध सेवक प्रभु जी गीता पर अपने व्याख्यान प्रस्तुत करेंगे। श्रीमान शुद्ध सेवक प्रभु जी अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ के संस्थापकाचार्य भक्तिवेदांत स्वामी Srila Prabhupada के वरिष्ठ एवं प्रिय शिष्य परम पूज्य गोपाल कृष्ण महाराज के दीक्षा प्राप्त शिष्य हैं। इन्होंने मुंबई विश्वविद्यालय से कॉमर्स में ग्रेजुएशन किया है और साथ ही अनेक धार्मिक ग्रंथों जैसे बाइबल और कुरान का अध्ययन करने के बाद जब इन्होंने Srila Prabhupada की पुस्तकों का अध्ययन किया तो वे उनसे बहुत प्रभावित हुए और उनका हृदय परिवर्तन हो गया। Srila Prabhupada, जिन्होंने इस्कॉन की स्थापना पूरे विश्व में कृष्ण भावनामृत का प्रचार करने के लिए की। श्रीमान शुद्ध सेवक प्रभु जी ने सन 2003 में अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ इस्कॉन से जुड़ने के बाद भगवान नाम के प्रचार और प्रसार में सतत रूप से कार्यरत हैं और जयपुर और मुंबई समेत अनेक शहरों में भगवान नाम का प्रचार कर रहे हैं। इस कार्यक्रम के माध्यम से हम समझेंगे कि हमें भगवद गीता क्यों पढ़नी चाहिए। एक आंकड़े के अनुसार हमारे पास वर्तमान में कुल 6% शास्त्र ही उपलब्ध हैं और उनको भी न तो हम जानते हैं और हमारे पास ना ही पर्याप्त समय है उनको पढ़ने और समझने का। तो यदि हम केवल भगवद गीता को ही अध्ययन कर लें और उसको ही समझ लें तो हमारा कल्याण निश्चित है, क्योंकि स्वयं आदि गुरु शंकराचार्य ने कहा है कि यह भगवद गीता समस्त वेदों व उपनिषदों का सार है। श्रीमान शुद्ध सेवक प्रभु जी गीता के प्रत्येक श्लोक को स्पष्ट रूप से समझाते हुए हमें अनेक जीवनोपयोगी शिक्षाएं प्रदान करेंगे। तो आइए श्रीमान शुद्ध सेवक प्रभु जी के मुख से सुनते हैं गीता के अनमोल वचन। धन्यवाद। हरे कृष्ण।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामीति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्त वृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna. आज हम पुनः हमारे जो गीता के अनमोल वचन पर जो कार्यक्रम चला आ रहा है उसी को लेकर हम अग्रसर होंगे। आज Srimad Bhagavad Gita के दूसरे अध्याय गीता का सार इनका शीर्षक है और श्लोक संख्या नंबर आज हम ग्यारह से करेंगे। श्री भगवान उवाच अशोच्यानवशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाससे गतासुन्न गतासुंश्च नानुशोचन्ति पंडिता। अनुवाद Srila Prabhupada जी के द्वारा। श्री भगवान ने कहा, तुम पंडिताय पूर्वक वचन कहते हो, उनके लिए शोक कर रहे हो जो शोक करने योग्य नहीं है। जो विद्वान होते हैं वे न तो जीवित के लिए न ही मृत के लिए शोक करते हैं। आज इन श्लोकों में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को समझाते हुए बताते हैं कि किस प्रकार व्यवहारिक जीवन में व्यक्ति को अपने जीवन के संतुलन को बनाए रखें। हमने देखा कि इसके पहले ही कई श्लोकों में भगवान कृष्ण के समक्ष अर्जुन के रोने की आवाज, और प्रथम अध्याय में तो उन्होंने इतने रोए कि रोते रोते अब उन्होंने अपने धनुष बाण को एक तरफ रख दिए और उस शोक संताप से, उस शोक विलाप से वे इतने पीड़ित हो गए। ऐसी पीड़ित ग्रस्त अवस्था में वे अब भगवान के शरण आए हैं और भगवान के शरण आकर वे पूछ रहे हैं कि मुझे क्या करना है।
तो ये बहुत ही एक मुख्य मुद्दा यहाँ पर देखा जाता है कि अर्जुन के अंदर एक शरणागति की भावना देखी गई है। इसके पहले ही वाले श्लोक में हमने देखा, प्रसन्न इव भारत, भगवान श्री कृष्ण बड़े प्रसन्नचित्त होकर वे मुस्कुरा रहे हैं। और मुस्कुरा क्यों रहे हैं कि अब इस समय यहाँ पर अर्जुन आए हैं, मेरे शरण ग्रहण कर रहे हैं। और उनके पीछे अर्जुन भगवान का मुस्कुराने का मुख्य मुद्दा एक ये भी था कि वो ये था कि उन देखा कि अर्जुन कम से कम अपने दुख और कष्ट को तो समझ लिए हैं। हमारे जीवन में भी हम जब अपने दुख और कष्ट को जब एहसास करना जब समझ लेते हैं, अर्जुन के भांति जब हम इस दुख और कष्ट को जब समझने की बुद्धि जब प्राप्त कर लेते हैं, तब कहा जाता है कि व्यक्ति का मनुष्य जीवन शुरुआत हुआ है। इस चौरासी लाख योनियों में प्रत्येक जीवात्मा केवल दुख और कष्ट को भोग रहे हैं, मगर तथापि उसमें कुछ विरला जी कोई जीवात्मा जो भाग्यवान जीवात्मा है, जिसकी चेतना उदय हो चुकी है, वैसे विकसित जीवात्माएं गण वे एहसास करते हैं दुखों का, और उस दुखों के एहसास में वे भगवान के सामीप्य में जाते हैं। वैसे पुण्यात्मा बड़े दुर्लभ प्राप्त होते हैं, क्योंकि हमने देखा कि किस प्रकार मनुष्य भी जब जबकि उनके पास दुख संकट को समझने की समझदारी होने के बाद भी वे दुखों को ठीक से टटोल नहीं पाते। प्रत्येक जीवात्मा जो कि जन्म, मृत्यु, जरा, व्याधि, दुख दोषानुदर्शनम, इस अवस्था से प्रत्येक जीवात्मा, प्रत्येक मनुष्य की ये गति है। जन्म का कष्ट, मृत्यु का कष्ट, जरा का कष्ट, व्याधि का कष्ट। अब जन्म और मृत्यु का कष्ट तो हो सकता है कि इस शरीर में एक ही बार उसका अनुभव होता है। प्रत्येक शरीर में विभिन्न प्रकार के शरीर में विभिन्न प्रकार के जन्म और मृत्यु के कष्ट भोगता रहता है वही जीवात्मा, बदात्मा।
मगर वृद्धावस्था का कष्ट तो वो पल पल भोगता रहता है। व्याधि का कष्ट भी उनके पल पल जीवन में वो इसका शिकार होता रहता है। व्याधि यानी बीमारी, और इस शरीर को बीमारी का घर माना गया है और इसलिए कहा गया है शरीरम रोग मंदिरम। ये शरीर तो केवल रोग के मंदिर बन चुके हैं। तो वैसे शरीर जो व्याधि के व्याधियों का शिकार है, वृद्ध अवस्था का शिकार होता जा रहा है, ये कष्ट तो आंखों देखी प्रत्येक व्यक्ति इसे दिन ब दिन इसका अनुभव कर रहे हैं, मगर तथापि वे कभी भी ये नहीं कहता है कि मैं दुखों को भोग रहा हूं। फिर भी वो इसी गुरूर में रहता है कि हमसे बढ़कर कौन। अर्थात जो अहंकार के जो मद इतने हृदय के अंतर्गत घुस चुका है कि जिस कारण से व्यक्ति उस अहंकार के मदमस्त में वे इस दुखों को समझ नहीं पाता है कि ये दुख भी मेरे जीवन में आ रहा है। विदुर और मैत्री संवाद में श्रीमद् भागवतम में वर्णन किया गया है कि किस प्रकार जीवात्माओं की परिस्थिति कैसी है। प्रत्येक क्षण, प्रत्येक पद, कदम, प्रत्येक पल वे केवल दुख को भोग रहे हैं, मगर तथापि वे दुख को भोगने के बाद भी भगवान की देखो क्या माया है कि वे ऐसे दुखों को भूल जाते हैं। वे भूल जाते हैं कि मैं दुख को भोगा था। अब चौरासी लाख योनियों में भटकता हुआ जीव आत्मा न जाने कितने जन्म मृत्यु जरा व्याधि के दुख को भोगा होगा, मगर प्रत्येक शरीर में उसे ये महसूस होता है कि मुझे ये दुख नहीं मिला है। मगर हर समय उनकी परिस्थिति किस प्रकार है तो वे वर्णन करते हैं। वदन्ति मृत्य प्रायेण विषयान पदम आपदान तथापि भुञ्जते कृष्ण तत्कथम स्वखराजवट। वदन्ति मृत्या प्रायेण, हर पल उनकी परिस्थिति किस प्रकार है, वो मरता जा रहा है। विषया पदमा पदान, और हर कदम में वे केवल विष को खाए जा रहे हैं। तथापि भोज तथापि भोज, तथापि भुंजते कृष्ण, ऐसी अवस्था में भी वे पल पल वे कष्ट को भोगने के बाद भी तथाप भोज भुंजते कृष्ण, कि वे इस कष्ट को भोगने के बाद भी वे इस कष्ट को भूल कैसे जाते हैं और उनकी परिस्थिति किस प्रकार है। तो कहते हैं तत्कथम स्वखराजवट, यानी कि यहाँ पर तीन प्राणियों का उदाहरण दिया है। ख, खर यानी कि गधा, अज यानी कि बकरा और स्व यानी कि कुत्ता। तो सबसे पहले कुत्ते का उदाहरण दिया है, तत्कथम स्व। तो लोगों की परिस्थिति इस कुत्ते, गधे और बकरे के समान बन चुका है और ऐसे श्रीमद् भागवतम में इसकी चर्चा की गई है। क्यों इनके साथ इन मनुष्यों की तुलना की गई है? तो कहते हैं कुत्ते का उदाहरण देकर, क्योंकि कुत्ता एक ऐसा प्राणी है कि जो कुछ क्षण के लिए ही दुख को याद करता फिर भूल जाता है। अब कुत्ते के सामने अगर बिस्किट दिखाओ तो कुत्ता बिस्किट खाने के लिए दौड़ता हुआ आएगा और जैसे ही बिस्किट को पीछे कर कर एक जोर से लकड़ी मारो, तब तो फिर कुत्ते के मुख में जो लकड़ी की जो मार लगेगी तो कुत्ता अपने मुख को पीछे कर कर भागेगा। मगर जब फिर से बिस्किट दिखाओ तो फिर से कुत्ता पूंछ हिला कर आएगा, फिर से एक लकड़ी मारो, फिर से वो कुत्ता पीछे चला जाएगा, फिर से बिस्किट दिखाओ, फिर से कुत्ता आगे आएगा। जब जब बिस्किट दिखाते हैं तब तक कुत्ता पूंछ हिलाकर आता है और जब जब मार खाता है तो वो कुत्ता मार खा के पीछे चला जाता है। मगर बिस्किट देखकर वही कुत्ता उस लकड़ी के मार को भूल जाता है।
तो कुत्ते के समक्ष केवल बिस्किट देखने मात्र से कुत्ता अपने पहले वाले मार्ग को भूल जाता है। वैसे ही इस जगत में लोगों की परिस्थिति हो चुकी है कि उन्हें वो देख रहे हैं कि सभी लोगों की ऐसी दुखदाई स्थिति है जो जन्म मृत्यु जरा व्याधि के कष्ट में है, और ऐसे देखने के बाद भी उनकी क्या अवस्था है कि वे इन लोगों को ऐसी अवस्था में देखने के बाद भी, वे स्वयं इसका अनुभव करने के बाद भी जब जब माया का बिस्किट जब चमचमाता है तब तो फिर ये भूल जाता है कि मैं कोई कष्टदायी स्थिति में हूँ। पुनः वह पूंछ हिलाकर माया के गोद में बैठने का प्रयास करता है और माया उसे पास बुलाकर एक तमाचा मारती है तो फिर उसे एहसास होता है, ना ना, ये तो दुखदायी स्थिति है। फिर वो पीछे जाता है, फिर बिस्किट देखकर फिर से दुम मिलाकर पास आता है। अर्थात जो कुत्ते का जो उदाहरण दिया गया बड़ा सटीक उदाहरण है कि कुत्ता हर बार बिस्किट देखकर दुख भूल जाता है, वैसे ही जीवात्मा अपने जीवन में जो दुखों को वो जो भोग रहा है, जो अनुभव कर रहा है, मगर वो सारे दुख को, सारे व्याधि कष्ट को वो भूल जाता है जब जब माया के द्वारा उनको प्रलोभन मिलता है। तो वैसे ही जीव की परिस्थिति है कुत्ते के समान। अब दूसरा उदाहरण देते हैं, खर यानी गधे के समान। अब गधे के अंदर अगर देखा जाए तो उनके अंदर क्या हमें ऐसी मूर्खतापूर्वक प्रदर्शन दिखाई देता है कि जैसे एक बार गधा जो था वो धोबी वाले के कपड़े को धोते धोते अब वही गधा ने सोचा कि अब मैं कितना कपड़े को उठाकर घूमूं, इससे तो अच्छा है कि मैं काम ही नहीं करूंगा, मुझे तो ये धोबी वाला कुछ खिलाता ही नहीं है। तो उसी गधे ने निर्णय ले लिया कि आज मेरा स्ट्राइक, आज मैं कोई काम नहीं करूंगा जब तक मुझे गाजर नहीं मिलेगा।
अब उसी गधे के पीठ पर कपड़े के ठेले रख दिए। गधा सोच रहा है, दुनिया भर के सारे कपड़े मैं बोझ उठाकर चलता हूँ, लेकिन एक भी कपड़ा मेरे लिए नहीं, यहाँ तक कि एक भी गाजर नहीं। आज मैं कोई काम नहीं करूँगा। सुनते ही धोबी वाले को ये जब लक्षण दिखाई दिया गधे की, तो गधे के ऐसे लक्षण को देखकर उन्होंने डंडा लेकर खूब पीटा। मगर गधा तहस से मस्त था, इतने जिद पर अड़ा था कि मैं हिलूंगा तक नहीं, पहले मुझे गाजर दो। अब गधे ने, गधे की ऐसी अवस्था देखकर धोबी वाले ने क्या किए, उसी डंडे के उसी को उपयोग किया, लेकिन अब उसे मारा नहीं। अब उस डंडे के आगे ऐसा गाजर रस्सी से बांधकर लटका दिया और उसी डंडे को गर्दन पर यूं बांध दिया और गाजर सामने लटक रहा है, और गाजर सामने लटक रहा है और गधा देख रहा है कि गाजर तो मेरे पास है, दो कदम चलूंगा गाजर मेरा। और ऐसे सोचकर धोबी वाले के जो कपड़े को पीठ पर ठेल कर वे गधा दो कदम चल रहा है गाजर को लेने के लिए। अब क्या गाजर थोड़ी रुकेगा, गाजर भी दो कदम चल रहा है, क्योंकि वही डंडा उस गधे के पीठ तक, जो गर्दन तक इस प्रकार बंधी हुई है कि गधा जब जब आगे चलता है तब तब गाजर भी चलता है, और गधा सोचता है बस दो कदम और गाजर मेरा है। मगर जितना भी चलता है उतना ही फासला दूर दिखाई देता है गाजर। वैसे ही ये गधा गधा बन गया है और अपने धोबी वाले के घर तक पहुंच जाता है। अब ये धोबी वाला बड़े क्रोध में वो गाजर भी लेता है, जेब में रखता है, दो डंडा पीट कर गधे को भेज देता है। तो गधे ने सोचा अब तो मुझे मिलेगा गाजर, मगर अंततः गत्वा कोई गाजर नहीं मिलता है। वैसे जीव की परिस्थिति है। जीव इस भौतिक संसार में वे केवल माया रूपी गाजर को देखकर ललचाता रहता है।
जब माया देवी देखता है, जब माया देवी ये देखती है कि ये जीवात्मा अब माया की सेवा नहीं कर रहा है, तो माया की सेवा में लगाने के लिए माया देवी उसे गाजर रूपी प्रलोभन देती है। और जब गाजर रूपी प्रलोभन को जब गधा देखता है तो गधा सोचता है कि बस दो कदम चलूं तो गाजर मेरा। वैसे ही जीव आत्मा सोचते हैं कि बस आज सुख नहीं मिला तो कल सुख तो मिलेगा, और वो सुख के प्रलोभन में केवल स्वप्न देखता रहता है और कल बीत जाता है तो सोचता है परसों सुख मिलेगा, परसों नहीं मिला तो उसके अगला दिन। अब केवल सुख के गाजर की लालसा में जीव आत्मा केवल माया की सेवा करता रहता है और सेवा करता रहता है और अंततः गत्वा उसे एक गाजर नहीं मिलता। वैसे ही जीव की परिस्थिति है उस गधे के समान। इसलिए ये उदाहरण भी बड़ा सटीक उदाहरण दिए हैं। अब तीसरा उदाहरण दिया है अज। अज यानी कि बकरा। अब बकरे की क्या परिस्थिति है? बकरे के अंदर देखा जाए, बकरे अपने बुद्धि को उपयोग नहीं करते। जब बकरे के झुंड को कसाई खाने में जब रखा जाता है, एक एक बकरे को निकाला जाता है और जब बकरे को जब उस कसाई खाना वाला जो कसाईकार जो होता है, वो जब उस बकरे को निकाल कर उसका जब हलाल करते हैं और बाकी सारे बकरे देख रहे हैं कि हमारे आंखों समक्ष हमारे मित्र बंधु संबंधी जा रहे हैं, एक एक का गर्दन कट रहा है, मगर बचे कुचे जितने भी बकरे हैं उसके अंतर्गत वे आपस में झगड़ा करते, ये स्थान मेरा है। उसी पिंजरे के अंदर वे बचे कुचे बकरे वे झगड़ते लड़ते इसलिए कि मैं यहाँ बैठूंगा, ये मेरा स्थान है। जबकि वे देख रहे हैं कि सबका नंबर आ रहा है। वैसे ही जीव की परिस्थिति है। यहां पर देखा जाए कि ठीक इसी तरह जीव आत्मा इस भौतिक संसार में रहते हैं, जबकि वे देख रहे हैं कि सभी लोग दुख कष्ट के शिकार हो रहे हैं, सभी लोग की मृत्यु हो रही है, प्रत्येक जीव आत्मा मरण को प्राप्त कर रहे हैं, सभी अपने शरीर को छोड़ रहे हैं, भिन्न प्रकार के शरीर ले रहे हैं, मगर मृत्यु प्राप्त होने के बावजूद भी जो बचे कुचे व्यक्ति क्या सोचते हैं कि मेरा नंबर कभी नहीं आएगा। बचे कुचे व्यक्ति अन्य बचे कुचे व्यक्ति के साथ केवल झगड़ते रहते हैं। ऐसी परिस्थिति उस बकरे के समान हो चुकी है और इसीलिए तत्कथम स्वखराजवट, इसलिए मैत्र ऋषि समझाते हैं कि इनकी ऐसी परिस्थिति हो चुकी है। तो हमें देखना है कि किस प्रकार इस भौतिक संसार में जो कष्ट और दुख तो सब भोग रहे हैं, मगर कौन जीवात्मा इसका एहसास कर रहे हैं, इसका अनुभूति कौन प्राप्त कर रहा है। वैसे यहाँ पर इसी भगवत गीता के दूसरे अध्याय में जब सातवें श्लोक में जब भगवान के शरण जब अर्जुन गए, तो वो अर्जुन जब दुख और कष्ट का अनुभव करके गए, तो वो दुख और कष्ट का अनुभव हमारी तरह नहीं, उनका दुख और कष्ट का अनुभव वो शाश्वत है और इस तरह नहीं जैसे तत्कथम स्वखा राजवट या गधा, कुत्ता या बकरे के समान उनके दुख का अनुभव नहीं है जो माया के द्वारा वे भूल जाएं। यहाँ पर अर्जुन का दुख बड़े हृदय के अंतर्गत वो दुख धस चुकी थी और ऐसे दुख से वे भगवान के शरण गए हैं। इसीलिए यहाँ पर भगवान कृष्ण मुस्कुरा रहे थे, क्योंकि भगवान ने देखा कि एक जीवात्मा मेरे पास आया है। अब वे आकर उनके शरण में आए हैं, तब भगवान उन्हें समझाते हुए कहते हैं, असोच्या न सोचस्त्वम, असोच्या नव सोच, तुम जो सोचना चाहिए वो नहीं सोच रहे हो, जो नहीं सोचना चाहिए वो सोच रहे हो। अब अर्जुन की ऐसी विकट स्थिति हो गई थी कि अर्जुन आत्मपरायण के विषय में सोचना चाहिए, आत्म उन्नति के विषय में सोचना चाहिए, जबकि वो छोड़कर वे केवल शरीर के स्तर पर रहकर शरीर के विषय में फिक्र कर रहे हैं, जबकि उनके लिए सोचने का कोई प्रयोजन नहीं बनता है। तो अर्जुन की ऐसी गति देखी गई है।
वैसे ही जिस प्रकार अर्जुन की अवस्था, उसी प्रकार हम सब की अवस्था है कि हम फिजूल की बातें सोचते रहते, जो मूल बातें हैं उसको तो बगल रख देते हैं। जो मूल चर्चा क्या है कि मेरा भगवान के साथ संबंध कैसे पुनः स्थापित होगा, वो भगवान की स्मृति कैसे बनी रहे, ये छोड़कर हम फिजूल की बातें सोचते रहते हैं। इसलिए भगवान सबसे प्रथम इसी बात को फटकारते हुए वे अर्जुन को समझाते हैं, असोचन सोचस्त्वम, जो सोचना है वो नहीं सोच रहे हो। इसी, इसी तरह अगर हम देखेंगे रामायण में भी, जिस समय रावण ने मारीच को सोने का हिरण बनाकर जब भेजा, बड़ी योजना के साथ सीता को अपहरण करने का उन्होंने जब बड़ा प्लान रचाया था, तब उसी समय माता सीता ने जब सोने के हिरण को देखकर एकाएक लालायित हो गई और माता सीता ने कह दिया, राम मुझे वो सोने की हिरण चाहिए। राम ने कह दिया वहां पर कोई सोने का हिरण नहीं है, मैंने चौरासी लाख योनि बनाया, इस चौरासी लाख योनियों में कोई ऐसी योनि नहीं है जो कि सोने का हिरण मैंने बनाया है, मेरी बात सुनो। मगर सीता ने कहा ना, मुझे वो चाहिए। राम ने कहा ठीक है लक्ष्मण, तुम इनकी रखवाली करना, मैं जाकर आता हूँ। जब रामचंद्र जी गए तो वहां पर मारीच मरते हुए सौ मुत्रे और जो लक्ष्मण के आवाज, लक्ष्मण को बुलाते हुए राम की ध्वनि में जो आवाज उन्होंने लगाया, मरता हुआ मारीच लक्ष्मण, और ये सुनते ही माता सीता घबरा उठी, कहने लगी लक्ष्मण जाओ जल्दी, तुम्हारे बड़े भाई संकट में हैं। लक्ष्मण ने कह दिया माता सीता जो सुनना चाहिए वो नहीं सुने, जो नहीं सुनना चाहिए वो क्यों सुन रही हो। यहाँ पर उन्हें सुनना चाहिए था राम की बात, जबकि राम ने कह दिया कि सोने का हिरण नहीं है, मगर वो न सुनकर वे सुन क्या रही है, वो अनावश्यक बातें सुन रही है। वैसे ही जीव की परिस्थिति है, जो सोचना चाहिए वो न सोचकर जो नहीं सोचना चाहिए वो फिजूल की बात सोच रहे हैं। और इसी लिए यहाँ पर कृष्ण अर्जुन को फटकारते हुए वे कह रहे हैं। अब क्या कहते हैं इनकी चर्चा हम आने वाले क्षेत्र में करेंगे। हरे कृष्णा।